सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल बटन दबाएँ लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड नमस्कार। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे bhindi ki sabzi जो हम बिल्कुल बिना लेस वाली बनाएँगे। इसके लिए मैंने bhindi ली है, इसको धोकर साफ़ करके कट कर लिया है। ये मेरे पास आधा किलो bhindi थी, तो इसे हमने सुखा लिया अच्छी तरह काट कर, क्योंकि इसमें लेस ना रहे। इसमें मैंने एक नींबू लिया है जो हम इसके अंदर डालेंगे, और तीन बड़े प्याज इनको मैंने स्लाइसिस में चॉप कर लिया है। और ड्राई मसाले लिए हैं हमने, एक चम्मच हल्दी छोटे वाली, आधा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच नमक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें आप, आधा चम्मच ही मैंने लाल मिर्च ली है, और आधा चम्मच हमने जीरा लिया है तड़के के लिए, और आधा चम्मच हमने गरम masala लिया है। चलिए अब हम bhindi बनाना शुरू करते हैं। और इसके लिए हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है bhindi बनाने के लिए। bhindi बनाने के लिए मैंने कढ़ाई को गर्म होना रख दिया है। कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे। दो चम्मच बड़े मैंने ऑयल के इसके अंदर डाल दिए हैं। इनको हम अच्छी तरह गर्म होने देंगे। जब ये अच्छी तरह गर्म हो जाएगा, धुआँ निकल जाएगा, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल है, ये गर्म होना चाहिए, इसकी स्मेल ना हो बिल्कुल भी। तो इसे हम एक बार हिला लेते हैं। और इसमें अब हम डालेंगे जीरा। देखिए इसका धुआँ निकल चुका है। जीरा हमने इसके अंदर डाल दिया है, जीरा क्रैक हो गया है। अब हम इसके अंदर bhindi डालते हैं। कई लोग ऐसा करते हैं कि पहले प्याज डाल देते हैं, लेकिन हम नहीं डाल रहे हैं। हम इसके अंदर पहले bhindi डालेंगे, इसको थोड़ा पकाएँगे जब तक इसका थोड़ा सा लेस ख़त्म हो जाए। इसे हम अच्छी तरह हिला देते हैं ताकि ऑयल इसकी चारों तरफ लग जाए। मैंने bhindi में ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, मैं थोड़े कम तेल में bhindi बनाकर आपको दिखाऊंगी। आप भी इसी तरह बना सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा healthy होती है अगर कम तेल में बनाई जाए तो। इसे हम इस तरह पकाएंगे, दो तीन मिनट हिला लेंगे। और एक चीज़ बताना भूल गई मैं आपको, जब हमने bhindi काटी थी इसके अंदर मैंने दो हरी मिर्च काट ली थी, तो आप इसके अंदर हरी मिर्च डालना चाहते हो तो पहले ही ऐड कर सकते हो। अब देखिए bhindi को पाँच मिनट हो गए हैं भूनते हुए, ये भुन गई है अच्छी तरह, इसका लेस बिल्कुल ख़त्म हो गया है, ये बिल्कुल खिली खिली है। अब हम इसके अंदर एक छोटा नींबू निचोड़ देते हैं। कई लोग बिना प्याज के बनाते हैं, तो आप सीधा इसी तरह बना सकते हो। मैंने इसके अंदर आप प्याज डाल दिए हैं। अब प्याज को भी हम चार पाँच मिनट इसके अंदर भून लेंगे अच्छी तरह।
इसे हमने हिलाना है बीच बीच में, छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे लग सकते हैं और कढ़ाई में थोड़ा काले हो जाएँगे। तो आप इसे बीच बीच में हिलाते जाइए। चार पाँच मिनट इसको पकने में लगेंगे। अब देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, प्याज का कलर चेंज हो रहा है। और थोड़ा सा पका लेते हैं इसको। अब देखिए इसे हम इसके अंदर मसाले डाल देते हैं। पहले हल्दी डाल दी मैंने, लाल मिर्च, नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें आप। और मैंने ये धनिया पाउडर और गरम masala, सारे मसाले हमने इसमें ड्राई डाल दिए हैं। अब हम इसको अच्छी तरह हिला लेते हैं और मसाले हमने अच्छी तरह पकाने हैं। ये ना हो कि इसका कच्चा टेस्ट आए, इसका टेस्ट बिल्कुल भी कच्चा नहीं आना चाहिए। और आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसको आपने मैश नहीं करना बिल्कुल भी, बस हिलाना है। और अगर आप इस तरीके से bhindi बनाओगे तो यकीन मानिए ये बिल्कुल खिली खिली बनती है, इसमें लेस बिल्कुल नहीं रहता। अब हम दो मिनट के लिए इसको ढक देंगे ताकि जो इसकी धनिया और ये हल्दी वगैरह है इसका टेस्ट आ जाए। ये देखिए अब हमने दो मिनट के बाद ढक्कन उतारा और सारे मसाले अब अच्छी तरह पक चुके हैं। अब हम इसे खोलकर पका लेते हैं थोड़ा सा कि जो इसके अंदर भाप आई है वो निकल जाए। इसको हमने खुले में तीन चार मिनट तक पका लिया है और ये अब bhindi काफ़ी हद तक पक चुकी है। और अब हम गैस बंद कर देते हैं। bhindi हमारी रेडी हो गई है, हम इसे सर्व करेंगे। ये लीजिए, bhindi को हमने सर्व कर दिया है और बहुत ही ज़्यादा tasty bhindi बनी है, हमने टेस्ट करके देखा है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन ज़रूर दबा लें ताकि न्यू नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलेंगे हम किसी न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।